हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब आज मैं आपके साथ सेयर करने जा रही हूँ इवनिंग स्नैक्स की रेसिपी जो की बहुत ही जटपट बन जाएगी और बहुत ही जटपटी लगेगी खाने में भी तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर ये मेरी वीडियो आप सा बॉल दे रही हूं उसमें मैं चॉप किया हुआ सबसे पहले टमाटर डाल दे रही हूं उसके बाद सिम्ला मिर्च है ये हरी वाली सिम्ला मिर्च है आप चाहे तो कोई और भी डाल सकते हैं रेड येलो कोई भी इसके बाद मैं कुछ चॉप किया हुआ गाजर डाल दे र धनिया पत्ती भी डाल देनी है तो यह देखिए बहुत ही चट पटा सा दिख रहा है और कलर बिल्कुल मल्टी कलर आया है तो मैं यह रेगुलर सॉल्ट डाल रही हूं इसमें यह चिली फ्लेक्स टेश्ट अगर आप चिली फ्लेक्स नीवी डालना चाहते हैं तो कोई बात नहीं यह अभी मैं डाल रही हूं हाफ टेवल स्पून चाट मसाल्ट और टूट पूं जितना मैं इसमें टोमैटो केचप डाल दे रही हूं तो यह देखिए अब सारा चीज हमा तो यह देखिए सारे चीज को अब हमें बिल्कुल अच्छे देखने में भी बहुत अच्छा लगता है तो देखिए सब कुछ अच्छे से मिक्स होके त्यार हो चुका है तो अब हमें जो अगला स्टेप है वो करना है कि एक और अलग जोटा सबाव लेना है उसमें मैं टू सबस्पूजितना मैदा डाल रहें और इसके साथ ही मैं इसमें एसपर टेस्ट มरत डाल देज़ें बिल्कुल लाइट इसमें टेस्ट आती लिए और बस और कोई भी चीज हमें इसमें इसमें नहीं करना इसमें बिल्कुल हलकालका सा पानी डालते वे इसका एक मिक्शयर ह जिसमें कि हमें जो हमारा स्नेक्स है उसको डीप करने के काम आएगा तो यह देखिए ना बहुत जादा गाढ़ा करना है ना भी पहुत जादा पतला इसे छोड़ना है तो मैं इसे त्यार कर ले रही हूं देखिए यह बिल्कुल लंग स्प्री हो चुका है तो अब मैं उसे स करना है और चारो तरफ से जो यह इसका कॉर्णर बच रहा है उसे हमें फेकना नहीं है इसका हमें ब्रेडगर्म्स बना लेना है ताकि उसमें जो हम इसे डीप करेंगे तो देखने में बहुत ही अच्छा लगी है और उसका टेस्ट भी बहुत ही क्रंची आएगा तो सारे क मैं ऐसे ही करके निकाल ले रही हूं और इसे बिल्कुल हलके हाथों से आप एक बार बेलन चला ले इस पे ताकि यह हलका सा चिप्टा सा हो जाए और जो हमने मिक्स्चर बना के रखा था सारे वेजीज का तो उसे इसमें फिल कर देना है उपर से डाल देना है और इसके जो हमारा मैदा वाला लिक्विड था उसे मैं चारो तरफ से डाल दे रही हूं ताकि इसे चिपकने में कोई भी प्रॉब्लेम ना हो तो देखिए बिल्कुल अच्छे से यह चारो तरफ से चिपक चुका है बिल्कुल भी अब इसमें से कोई वेजीज निकलेगा नहीं या फिर यह देखने में भी बिल्कुल अच्छा लग रहा है बहुत ही अच्छा लग रहा है तो ऐसे ही करकर के मैं सारे ब्रेट को फिल कर ले रही हूं मैं यहां पर तीन बॉल्स ही बना रही हूं तो यह देखिए सारे ब्रेट को मैं बना के एक साथ त्यार कर ले रही हूं औ तो इसमें ज्यादा ओयल ना लगया और ज्यादा यह एब्सॉर्ड ना करें तो इसे करके और एक बार आप ब्रेट कर लें दोनों तरफ से बार बार पलट पलट के तो यह देखिए बहुत ही अच्छा भी सही देखने में यह लग रहा है तो ऐसे ही करकर के मैं सारे को डीप क तक हम तरह दे रही हूं गर्म होने के लिए तब तक मिलातर है समय करें जिसमें कि हम आप चाहते हों तो इसमें आप ना तो इसंसे लिक्विड के अब मैं बारी बारी से इसे डाल दे रही हूं इसमें और इसे बिल्कुल डीप गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें दोनों तरफ से पलट पलट के फ्राई कर लेना है आपको उपर से ही पता लग जाएगा कि ये एक तरफ से हो चुका है हलका सा तो आप दूसरी तरफ से पलट दे ये देखिए इसमें बहुत ही अभी कलर डीप नहीं आया है बिल्कुल हलका है मैं इसे पलट दे रही हूं ताकि ये अच्छा से क्रंची हो जाए बिल्कुल यहा तीन से चार वार पलट रहे हूं ताकि यह अच्छे से अंदर तक कूख हो जाए जो हमारा वेजिस है वो भी तो देखिए कलर बहुत ही अच्छा आ चुका है तो अब मैं इसे बस कुछ सेकेंड के लिए और इस वैल में छोड़ दे रही हूं और इसका निकाल के मैं इसे एक टीशू पेपर पर डाल दूँगी क्योंकि इसमें जो भी ज्यादा एक्स्ट्रा ओयल हो वो इसमें एब्जॉर्ब हो जाए तो देखिए कलर बहुत ही अच्छा आया है तो अब मैं आपको इसकी प्लेटिंग करके दिखा रही हूं यह देखिए इसे आप सौस के साथ चत् चिपी कैसी लगी तो देखिए कितना जूसी दीख रहा अंदर से यह और बहुत ही अच्छा बहुत ही टेस्टी भी है तो देखिए आप लोग भी बनाईए खाईए और इंजॉय कीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग